नुश्कार मैं ट्रक्टर जेके और आप देखरें मेरा YouTube चैनल Health Awareness बिटी जेके आज क्यों वीडियो मैं आपको बताऊंगा कि वीपी कैसे चेक करते हैं ब्लॉड प्रिसर कैसे चेक करते हैं को लाइब डेमो देखिए आप कि हमारे आत्रियो दॉर्णे वाला प्रिसर जो प्रिसरस होता है उससे हमुआ उससे नापते हैं वही चीजा आपको दिखा रहे हैं ब्लड प्रिसर अधिक नहीं होना चाहिए नार्ब्ल ब्रिसर हमारा 120 और 80 mm Van Surinable यानि 120 इस्टोनिक और 80 डिस्टोनिक यदि ब्लड प्रिसर ज्यादा हुआ तब भी हमें इकत होती है हमारी सलाह यह है कि 40 बर्स के बाद आपको रिगुलर कम से कम सब्ताह में एक दिन तो ब्लड प्रिसर आवस्य चेक कराना तो आप ध्यान से देखिए इस्टोन और सक चानल में पहली बार आएक है कि सब्सक्राइब north एलिवSpot कर देडियो को ज्यादा स्यादा यह देखना है तो तो दook क्रिशिडियो परेश अश्य करने के लिए कहम हम हाथ में पेशेंट कर एसको बाद देतें नियान से दिखिएगा यह इद्यान स्टाइट कर देते हैं कि धर धीला लगए जादा और फिर इस टाइटो को हम दिले लेते हैं एक इसी के द्वारा मँदकी सव सुनते हैं यह जो है यह जो है यह इसको के द्वारा इंगरेज करते जाते हैं और सम्फिंग 200 तक इंगरेज करते हैं 200 इसलिए करते हैं क्योंकि यह BP अधिक होगा तो फिर हमको पता नहीं चल पाएगा अब 200 तक लिए जाने के बाद हम इसकी एर जो है धीरे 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 रिलीज करते हैं ऐसे अब यह हमको पहने साम सुना दी 120 में यह सिस्टोलिक है इसके बाद हम फिर से इएर को रिलीज करते जाते हैं यह हमारी दूसरी सांड यहां पे बंद हो गई है यानि हमें सिस्टोलिक ब्लड प्रिसर 120 पर हमें इसकी सांड सुनाई दिए ब्लड प्रिसर का और सेकंड फिर सुनाई देते-डेते से स्ट्रीक में आके फिर बंद हो गई तो डास्टोली नार्मार नहीं इनको किसी दवायों की जरुनलद है इनके उम्र जो 43 एर यह हमारे पास बीकल हम नाय आती है आशा है कि आप और प्रेसर करना समझ में आ गया होगा और हमारा काह्मात है आप लोग इस च्भल में तो आप रिखुलर हमा ब्लड़ प्रेसर चिक करें स्वांधा वस्त जए है धन्यवाद आप तो पि